नमस्कार मैं हूँ स्वेश्तिवारी आप सभी देख रहे हैं Only News Nation आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज के हमारी अपड़ी खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है जिया उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी का बुल्डोजर अब मदरसो पर काल बन कर तुट पड़ा है जबसे उत्तरप्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदितनात का आदेश आया है मदरसों के सर्वे कराने का उसके बाद से मदरस अधारियों में हलचल मची हुई है अब कॉंग्रेस के राहूल गांधी के गड़ में खुश कर मुख्यमंत्री योगी आदितनात के बुल्डोजर ने कैसे टांड़ो मचाया है ये आज हमारी इस ख़वर में आप देखेंगे कि कैसे कॉंग्रेस के गड़ा मेटी में मुक्यमंत्री योगी आदितनात का बुल्डोजर पहुचा और 35 मिनट में देखते ही देखते 35 मिनट में उस बुल्डोजर ने सब कुछ मिट्टी में मिला कर रख दिया सब कुछ जमींदोज करके रख दिया मामला था अवैद मदरसे का और अवैद मदरसे की बात सुनते ही योगी के कान खड़े हो गए जिसके बाद योगी के बुल्डोजर ने वहाँ पर अपना टांडो दिखाया है तो चलिए खबर की तरफ पढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसे राहूल गांजी के गड़ में योगी के बुल्डोजर ने टांडो मचाया है और कैसे देखते ही देखते 35 मिंट के अंदर अवैद मदरसों को द्वस्त कर दिया है आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरूद करते हैं कि खबर पसंद आये तो खबर पर लाइक शेयर तो करिएगा ही साथ में कमेंट करके योगी के बुल्डोजर का जो ये एक्शन जारी है योगी का जो अवैद मदरसों पर एक्शन जारी है इस पर अपने राय पतक्रिया जरूर दीजिएगा क्योंकि इस भी जैसा कि आपने देखा ही होगा कि कैसे मदरसों के अंदर आतंक पढ़ाया जा रहा है आतंक के बारे में पढ़ाया जा रहा है आतंक के रास्ते पर नौजवानों को ठकेला जा रहा है अब इसी पूरे मामले को मद नजर रखते हुए मुक्यमंत्री योगी आधितनाथ ने अपने तेवर सक्त कर लिये हैं और अपने बुल्डोजर को अवैद मदसों के पीछे छोड़ दिया है बता दे कि उत्तरपरदेश में अवैद बिल्डिंगों पर यूपी के योगी सरकार बुल्डोजर एक्षन जारी हो गया है अमेटी में चार साल से सुल्तानपूर रायपरिली राजमार के किनारे गुजर टोला गाउं के पास चरगाह की बेश कीमती जमीन पर बने मदरसे को तहसिलदार कोर्ट से बेदखली के बाद सुमवार की सुबह बुल्डोजर से डहा दिया गया चार कमरों के मदरसे को पुलिस पीएसी के साथ पहुँचे प्रसांसनिक अधिकारों ने डहाया है ऐसे में बुल्डोजर का ये एक्षन देखने लायक था 35 मिनिट के अंदर ही बुल्डोजर ने पूरे के पूरे मदरसे को जमीन दोज कर दिया बुजर टोला गाम पंचायत अंतरगत सुल्तानपुर रायबलेरी राजमार के बाई तरफ चरगाह की विश्व बेस कीमती जमीन पर गाउनिवासी हसन पुत्र सुल्तान ने निर्मान कारे करा रखा था चार कमरो और बरामदे के इस भवन में दो साल पहले तक मदरसा संचालित हो रहा था भूकन से थोड़ी दूर पर एक सरकारी हैंड़ पप भी लगा हुआ था मदरसे के बहाने पूरे भूकन पर अवैज कबजे की कोशिस की जा रही थी जमीन हाइवे से सटी होने के नाते करोडों की बताई जा रही थी मामले में लेकपाल की रिपोर्ट पर तहसिलदार कोट में अगुवाई में सुबस साड़े पांच बजे टीम मदरसा गिराने के लिए मौके पर पहुँच गई टीम में गौरी गंज, SDM के साथ ही अतिरेक्ट मजिस्ट्रेट, सचिन्यादो, गौरी गंज, जामू, मुसिंगज, महिला थाना और जायस थाने की पुलिस के साथ ही डेड़ कमपनी पी-एस-सी पहुँची थी साथे पांच बजे से छे बच कर पांच मिनिट तक बुल्डोजर चलता रहा और बुल्डोजर ने करीब 35 मिनिट में पूरा का पूरा मदरसा ही जमिंदोज कर दिया किसी भी प्रकार की सांती वे उस्ता बंग होने की इस्तती न बने इसलिए मौके पर पुलिस बल और और पी-एफ भी तैना थी पी-एस-सी बल भी तैना थी बता दें कि जैसे ही अवैद मदरसे को ढाने बुल्डोजर पहुची वहाँ पर हाकार मत गया अवैद कबजेदारों में हरकम मच गया प्रसासन की कारवाई से सरकारी जमीनों पर कबजा करने वाले अवैद कबजेदारों पर हरकम मच गया गुजर तोला गाओं में अन्य कई बेदखली के मामले चल रहे है सूत्र बताते हैं जल्दी उन पर विकारवाई हो सकती है वहीं जुर्माना भी लगाये गया है तहसिलदार दिविजे सिंग ने बेदखली का आदेश करते हुए कबजेदार हसन पर 2,24,000 का जुर्माना लगाया है कबजेदार को यह जुर्माना अदा करने के आदेश दिये गए है तो आपने देखा कि कैसे मुख्यमंत्री योगी आदितनात का बुल्डोजर ना सिर्फ अवैद बिल्डिंगों पर बलकि अवैद मदसों पर भी चलना शुरू हो गया है हाली में जिस तरीके से वैद मदसों पर खुलासे हुएं जैसे जैसे खबरे आई हैं उन्होंने सिर्फ उत्तर प्रदोस को ही नहीं पूरे देश को हिला कर रख दिया था जगचोर कर रख दिया था ऐसे में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदितनात का यह फैसला बेहद ही विचार धीन था क्योंकि जैसे ही यह फैसला आया उधर दूसरी तरफ मुश्लिम खेमे में हड़कम बच गई और जितने भी उलेमा थे जितने भी मुश्लिम संगटन के नेता थे उन्होंने मुख्यमंतरी योगी आदितनात के इस फैसले के खिलाफ चहर उगलना शुरू कर दिया खुद OVC ने इस फैसले के खिराफ बयान देते हुए मुख्यमंतरी योगी पर हमला किया और कहा था कि अगर मदरसों का आप जाच करा रहे हैं तो आप प्राइवेट स्कूलों और सरकारी स्कूलों का भी जाच कराईए लेकिन ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि कितने वच्चे प्राइवेट स्कूल और सरकारी स्कूल के आतंगवाजी निकलते हैं वहीं दूसरी तरफ देखें, तो ऐसे कई लड़कों के नाम सामने आए हैं, ऐसे कई विशेस धर्म से जुड़े नाम सामने आए हैं, जो कि मदरसों में पल बढ़ रहे थे और आतंग को बढ़ावा दे रहे थे, जो कि उसी मदरसे से आतंग का पाट पढ़ा रहे थे, नए नौजवानों को धीरे धीरे आतंक के रास्ते पर धकेल रहे थी। ऐसे में उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से मुक्यमंत्री योगी आधितनाथ ने इन सभी गत्विदियों पर नकेल कसी है और जिस तरीके से सकती बरत्ते हुए सारे आतंकी गत्विदियों पर पूर्ण व असम के मुख्यमंत्री हेमंद विश्वास्तरमा ने भी मुख्यमंत्री योगी के बुल्डोजर मोड़र्व को अपनाते हुए असम में चार मदरसों को ध्रस कर दिया है वो चार मदरसों से आतंग की मोडूल चल रहे थे उन चार मदरसों के अंदर से आतंग का पार्ट पढ़ाय जा रहा था वो चार मदरसे मदरसे नहीं बलकि आतंग की फैक्टरी बने बैटे थे ऐसे मैं असम के मुख्यमंत्री हेमंद विश्वास्तरमा ने भी मुख्यमंत्री योगी आधितनात की तरह ही बुल्डोजर कारवाई को ज़्यादा सही माना क्योंकि बुल्डोजर ही एक ऐसा डर है जिसने इन तमाम आकरांताओं के अंदर एक खौफ पैदा कर दिया है कि अगर आप कुछ भी गलत करोगे तो आप पर बुल्डोजर चलेगा ऐसे मैं अब देखना ये होगा कि मदरसों के सर्वे में उत्तरप्रदेश के मदरसों के सर्वे में क्या कुछ खुलासा होता है क्योंकि एक बात तो साफ है एक बात साफ है मदरसे के अंदर परहाई कम, सिख्षा कम और आतंग को बढ़ावाज जादा दिया जाता है मदरसे के चार दिवारी के अंदर किस तरीके से जमीन कबजा किया जाता है मदरसे के नाम पर किस तरीके से सरकारी जमीनों पर अपना अवैद कबजा खड़ा कर दिया जाता है वहाँ पर खुलासा करने का है पत्रकार को पकड़ता है घर में बंद करता है मारपीट करता है और उसको खुली धमकी देता है कैमरे से वीडियो डिलीट करने को कहता है हलाकि वो खुद गैर कानूनी काम कर रहा होता है मगर अब इस पूरे मुद्दे को मद्द नजर रखते हुए सरकारे सक्त हो गई है खास करके उत्तरपरदेश की योगी आदितनात इस पूरे मामले को सक्ती से देखते हुए कारवाई पर लगी हुई है और उसी करम में बुल्डोजर लगातार एक्शन पर जा रही है इस झाल झाल